सबसे पहले उन चार लग्नों के बारे में बता दूं। प्रिय दर्शकों, ये प्रयोग बहुत ही दिव्य है और मैं आपको बता दूं कि इसके बाद और जो चार लग्न बाकी रहेंगे उनके बारे में अगली रवि, अगले रविवार को मैं उसकी चर्चा करूंगा। ये प्रयोग वो सभी लोग करें जिनके घर में बरकत नहीं हो रहा, वो सभी लोग करें जिनके घर में कलह का वातावरण बना रहता है। मैं बता दूं कि ये प्रयोग घर के मुखिया को करना है और घर का मुखिया वही है जो घर संचालित कर रहा हो। तो उचित यही हो कि घर के जो बड़े सदस्य हैं, माता-पिता, उनके द्वारा इस प्रयोग को करा करके देखा जाए। निसंदेह ये प्रयोग सिद्ध हैं और शीघ्र ही लाभ प्रदान करने वाले हैं। यानी आपके घर में अगर कलह है, जाहिर सी बात है कि जिस घर में कलह का वातावरण बना हुआ हो, चाहे बाहर से देखने में वो कितना भी बढ़िया हो, कितने भी वो व्यक्ति लोग धन से संपन्न क्यों न दिखाई पड़ते हों, लेकिन वो घर के भीतर के लोग जानते हैं कि जहां कलह है वहां कुछ भी नहीं है, वहां कोई सुख नहीं है। तो घर में अगर कलह है तो ये प्रयोग आपके काम आएगा। आज सबसे पहले बात करेंगे सिंह लग्न की। याद रखिएगा ये सिंह लग्न है। तो अगर आप सिंह लग्न के हैं और आपके घर में कलह का वातावरण बन रहा है तो ये याद रखिएगा कि ये सिंह लग्न घर के मुखिया की हो। कुंडली की बात चल रही है घर के मुखिया की, क्योंकि कलह बाकियों से नहीं ठीक होगा, घर के मुखिया चाहेंगे तभी होगा। अगर आप घर के मुखिया हैं और सिंह लग्न के हैं और आपके घर में कलह का वातावरण है तो एक काम करिए, आपको ये प्रयोग मंगलवार के दिन करना है और तीन मंगलवार करना है। करना क्या है, मिट्टी का पात्र, मिट्टी का ढक्कन मिलता है, मिट्टी का मार्केट में कोई भी पात्र मिल जाएगा, नवरात्रि के समय में तो खूब मिलने लगता है। मिट्टी के पात्र में गुड़ भरकर और साथ ही साथ लाल वस्त्र के साथ, नोट करिए, गुड़ रखना है मिट्टी के पात्र में और लाल वस्त्र, और मंगलवार के दिन ही किन्नर को देना है। याद रखिएगा, किन्नर को देना है मंगलवार को। मिट्टी के पात्र में गुड़ और लाल वस्त्र रख करके ऐसा तीन मंगलवार करिए। अगर आप सिंह लग्न के हैं और आपके घर में कलह का वातावरण है, शांत हो जाएगा। कन्या लग्न के हैं और आपके घर में कलह का वातावरण रहता है तो आपको यह प्रयोग सात शुक्रवार करना है। करना क्या है, सात शुक्रवार उत्तराभिमुख होकर के गाय को बूंदी का लड्डू खिलाना है। आप एक ले सकते हैं या पांच, फर्क नहीं पड़ता, आपके ऊपर निर्भर करता है। सात शुक्रवार गाय को उत्तराभिमुख होकर के बूंदी का लड्डू खिलाइए और जब तक ये प्रयोग करिए, याद रखिएगा घर का जो मुखिया है उसके लिए मैं बता रहा हूं, अगर आप कन्या लग्न के हैं तो ये प्रयोग करना है। और जब तक आप ये प्रयोग करिए खटाई वर्जित रहेगा, अर्थात कोई भी खट्टी चीज का सेवन आपको नहीं करना है घर के मुखिया को। तुला लग्न के हैं आप और घर का वातावरण अशांत है, कलह का वातावरण बहुत ज्यादा है, तो आपको एक ही प्रयोग करना है, कसाई से बकरा खरीद करके और घर से दक्षिण दिशा की ओर, नोट करिए, कसाई से बकरा खरीद कर दक्षिण दिशा की ओर मंगलवार के दिन ले जाकर के छोड़ दीजिए। घर का वातावरण शांत हो जाएगा। कसाई से बकरा खरीदना है और घर से दक्षिण दिशा पता कर लेनी है कौन सी दक्षिण दिशा है घर से, और जाकर के उसको छोड़ देना है मंगलवार के दिन। वृश्चिक लग्न के हैं, घर के मुखिया हैं और आपके घर में कलह का वातावरण रहता है, तो आपके लिए जो प्रयोग है वो थोड़ा कठिन है, फिर भी करने का प्रयत्न करिए। अगर कोई ब्राह्मण कुत्ते का दान ले, यानी दान स्वरूप कुत्ता, अब बड़ा कुत्ता तो कोई दान करता नहीं, कुत्ते का छोटा बच्चा ही होगा, विशेषकर काले रंग का कुत्ता। अगर कोई ब्राह्मण दान लेना चाहे तो आप दान दीजिए शनिवार के दिन। घर में कैसा भी कलह होगा वो शांत हो जाएगा। और कोई ब्राह्मण ऐसा नहीं मिल रहा है आपको जो दान ले, तो फिर शनिवार के दिन मंदिर में ढोलक बजने वाला जो ढोलक होता है उसका दान जाकर के कर दीजिए। इससे भी आपके घर में जो कलह का वातावरण रहता है वो शांत हो जाएगा। मैं फिर दोहरा देता हूं, ये प्रयोग घर के मुखिया को करना है, वही करेंगे तभी राहत मिलेगी।